अस्सलाम स्टूडेंट, अगेन मैं आपको यही बात करूंगा, एक्सट्रीमली सॉरी कि कुछ टेक्निकल इशू की वजह से आप तक मेरी आवाज़ नहीं पहुंच रही थी। काइंडली ये कमेंट्स मेरे सामने कर दें और मैं देख लूं भाईजान। सॉरी एक्सट्रीमली अगेन कि आप लोगों को थोड़ा वेट करना पड़ा। अगेन वही बात की जाती है कि बेटा हमारे कुछ टेक्निकल इश्यूज की वजह से कभी लेक्चर में कुछ आपके पास आ सकता है मसला या फिर थोड़ा सा डिले हो जाए, तो आप लोगों ने माइंड बिल्कुल नहीं करना। सो मुझे खुद भी हंसी आ रही है कि मैं तीन दफ़ा लेक्चर को स्टार्ट किया और मुझे एक ही किस्म का कमेंट मिल रहा है, sir no voice no voice no voice, और मैं अपनी तरफ से पता नहीं कौन कौन से एग्जांपल्स बोल चुका था, तो अगेन वही एग्जांपल्स कोट करता हूँ। नहीं नहीं बेटा परेशान नहीं होना, मैं दोबारा से बताने लगा हूँ। So international system of units, quantities को मेजर करने के लिए हम जिन यूनिट्स का इस्तेमाल करते हैं इंटरनेशनली, मतलब पूरी दुनिया में वही चलते हैं। ऐसा क्यों हुआ, कैसे हुआ, उसकी बात करते हैं। सबसे पहली बात तो ये बेटे कि किसी भी क्वांटिटी को मेजर करने के लिए हम हमेशा एक स्टैंडर्ड सेट करते हैं, भाई इस स्टैंडर्ड में इस क्वांटिटी को मेजर किया जाएगा। अब टाइम दिन दिनों में भी है, महीनों में भी है, घंटों में भी है, सेकंड में भी है, सदियों में भी है, लेकिन टाइम का जो स्टैंडर्ड यूनिट जो पूरी दुनिया में माना जाता है वो क्या है, second. So standard to measure the quantity, standard to measure the quantity is called unit. Standard to measure the quantity is called unit. एक ऐसा स्टैंडर्ड जिसमें क्वांटिटी को मेजर किया जाता है is called unit. माशाल्लाह आज हमारे पास 19 लोग हैं और मैंने आपको बताया था कि मेरी ख्वाहिश है कि मैक्सिमम जल्दी से जल्दी ये हमारे पास 50 हो, 50 से 100 हो, 100 से 150 और मैंने कहा 1000 की क्लास बैठी हो तो क्या ही मजा हो। खैर हजारों ख्वाहिशें, हर ख्वाहिश पे दम निकले, लेकिन यहाँ पे स्टूडेंट्स निकले तो वो बहुत अच्छी बात है। तो भैया यहाँ पे हम बात कर रहे थे standard to measure the quantity is called unit. अब मेरा बेटा ये हुआ कि अगर मुझे आपको अपनी बात समझानी है, देखिए मैं उर्दू में बात कर रहा हूं या इंग्लिश में बात कर रहा हूं, इट मींस कि मुझे वो जुबान इस्तेमाल करनी होगी, वो लैंग्वेज इस्तेमाल करनी होगी जो आप भी समझते हो या मैं भी समझ। अब मैं यहां पे चाइनीज में बोलना शुरू कर दूं, हालांकि मुझे नहीं आती, तो आपको किसी बात की समझ नहीं आएगी। इस तरह पूरी दुनिया के साइंटिस्ट को अपनी टेक्निकल इंफॉर्मेशन या किसी भी किस्म का नॉलेज एक्सचेंज करने के लिए, एक्सचेंज का मतलब आप उसे कुछ बताते हैं, वो आपको कुछ बता रहे हैं। वालेकुम सलाम बेटा। तो इस नॉलेज को एक्सचेंज करने के लिए आपको सेम प्लेटफॉर्म पे, सेम पेज पे आना पड़ता है, सेम लैंग्वेज में आना पड़ता है। सो 1960 में, 1960 में इलेवेंथ जनरल कॉन्फ्रेंस, ग्यारहवीं जनरल कॉन्फ्रेंस हुई।
इन पेरिस, पेरिस के अंदर, जिसमें बेस क्वांटिटीज के किसके ऊपर हुई है? On weights and measurements, on weights and measurements. Again मैं ये चीज बता देता हूं मेरा बेटा कि 1960 में पूरी दुनिया के साइंटिस्ट इकट्ठे बैठ गए ताकि वो सेम लैंग्वेज में सेम यूनिट्स में चीजों को बता सके। ये ना हो कि चाइना वाले, हम लोग तो यहाँ देखो पुराने जब देहातों में बात की जाती लेंथ मेजर करने के लिए ही करते थे, एक दो तीन, या फिर आपने वो देखा होगा कि हम टांगों से इस तरह फलांग फलांग कर पिच की विड्थ देखते होते थे या फिर अंदाजे लगाते थे। तो ऐसा कुछ नहीं होता भाई, हमें पूरी दुनिया के साथ चलने के लिए एक सेम स्टैंडर्ड पे आना पड़ता था। उस सेम स्टैंडर्ड के लिए एक जनरल कॉन्फ्रेंस पेरिस के अंदर 1960 में हुई वेट एंड मेजरमेंट्स में, जिसमें कुछ बेस यूनिट्स बनाए गए जिसको हम नाम देते हैं international system of units का, जिसको हम क्या नाम देते हैं बेटा? International system of units का। इसको क्या नाम दिया जाता है? International system of units का। और इसके लिए जो शॉर्ट फॉर्म यूज करते हैं वो है बेटा एस आई, कैपिटल एस और कैपिटल आई। वालेकुम सलाम बेटा जी, सलामत। आप न्यू स्टूडेंट हैं सिंध से और मैंने आपके लिए ही वेलकम बोला था। और सिंध से मतलब आप पाकिस्तान से ही, और जितने भी लोग पाकिस्तान से हैं उन सबका सिलेबस तकरीबन यहाँ पे हमारे पास सेम ही होता है, टॉपिक सेम ही है, तो आपने घबराना मेरा बेटा बिल्कुल नहीं है जी। और आप लोग जो माशाल्लाह अभी ऑनलाइन हो रहे हैं, आप लोगों को बड़े अच्छे से मेरा बच्चे पता है कि 3:45 क्लास का टाइम है। So time management is more important in your life. अगर आप टाइम पे नहीं आते तो हर बंदा ही आपको बातें सुनाएगा, चाहे वो मैं हूं या कहीं भी आप काम करते हो। तो बेटा जो टाइम रिपोर्टिंग है, you have to be there on time. अगर 3:45 क्लास है तो मेरी जान आप 3:45 पे ऑनलाइन हुआ करें। ये जिंदगी में कामयाब होने का एक की फैक्टर भी है। बेटा Physics की बुक चेंज नहीं हुई, नहीं हुई, नहीं हुई। ये बात मैं अपने शुरू लेक्चर से लेकर अब तक करता आ रहा हूं कि इस बुक में किसी किस्म का अभी तक कोई चेंज नहीं आया। अगर कोई आया होता तो मेरा बेटा हमें कोई ज़रूरत नहीं थी इस पुरानी बुक को बार बार पढ़ाने की, हम न्यू बुक पढ़ाते। तो जो लोग न्यू हैं उनके लिए आ, ये चीज़ बता दें कि Campus.pk पे या इल्म Ki Dunya की वेबसाइट पे ऐसी कोई भी इंफॉर्मेशन होती तो वेरी फर्स्ट आप लोगों को इन्फॉर्म कर दिया जाता है जी। मैं अगेन बात करने लगा हूं कि आ, हमें किसी भी क्वांटिटी को मेजर करने के लिए एक स्टैंडर्ड सेट करना पड़ता है। उस स्टैंडर्ड को हम नाम देते हैं यूनिट का। 1960 में पूरी दुनिया के साइंटिस्ट एक सेम प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे हुए, जहां पे उन लोगों ने सर सूटेबल डेफिनेशन ऑफ, वाह माशाल्लाह सदके जाऊं, वही बताएं बेटा। साइंटिस्ट बैठे टेक्निकल इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज करने के लिए in 11th general conference held in Paris, held in Paris on weight and measurements which is called international system of units. हम ये पूरी दुनिया में चलने वाले निज़ाम को नाम देते हैं international system of units. और यकीन करो, ये बात मैं कसम खा के कह सकता हूँ भैया, ये मेरी अपनी वर्डिंग नहीं है, मैंने भी सारी बुक्स की वर्डिंग लिखी हुई है। अगर आप international system of units के सेकेंड पैराग्राफ में जाएं तो आपके सामने मेरा बेटा लिखा होगा with the development of science and technology. ये आपने शुरू से लेकर एंड तक याद करना है, जहां पे लास्ट वर्ड लिखा होगा which is commonly referred as S I. और इसके ऊपर आप बड़ा अच्छे से ये क्वेश्चन बताएं, बनाएंगे जो पेज नंबर 25 पे 1.6 क्वेश्चन है कि व्हाट रोल, क्या किरदार एसआई यूनिट, एसआई यूनिट ने प्लेड, परफॉर्म किया या प्ले किया in the development of science, science की तरक्की में। जी मेरा बेटा, अगर सबको what is international system of units या role SI unit have played in the development of science, इसका आंसर पूरा सेकंड पैराग्राफ आपने लर्न करना होगा। और उससे ऊपर वाले पैराग्राफ में उसकी फोर्थ लाइन में once a standard is set से लिखा होगा to measure the quantity is called unit, तो वो यहाँ पे ये चीज देख लेंगे। तो ये दो चीजें आपने international system of units में से लर्न करनी है। अगर आपको यहां तक क्लियर हो गया तो मुझे बताएं ताकि मैं अगली बात करूं। सर आप डेफिनेशन राइट जरूर करें, तो मेरा बेटा मैं लिख रहा हूँ standard to measure the quantity is called unit, और इसको मैंने कीवर्ड्स में लिख दिया और जो चीज़ें आपकी बुक में है और उसको मैं मार्क करवा रहा हूँ। जी मेरा बेटा मैं 100% किताब पर यकीन रखता हूँ। और एक बात मैं आपको बड़े अच्छे से क्लियरली बता दूं बेटा, जब भी कोई इंसान आपको ये कहेगा ना कि बुक पे गलत लिखा हुआ है तो आप हमेशा सबसे पहले ये माइंड में डाउट लाओ कि हो सकता है भाई उसको खुद ना आता हो। मेरा बेटा जब बुक पब्लिश हुई पूरे पंजाब में वो बुक पढ़ाई जा रही है, उसके ऊपर बाकायदा ऑथर्स के नाम लिखे हुए हैं। इट मीन्स कि वो लोग पढ़े लिखे लोगों ने एक बुक बनाई है। हम ऐसे कह देते हैं ये बुक किताब गलत है, भाई ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है मेरा बेटा। और आपने अगर बोर्ड का पेपर देना है तो आपको वही वर्डिंग वही चीजें लर्न करनी होंगी जो बुक पे लिखी हुई हैं। और मैं आपको ये चीज बता रहा हूं कि माशाल्लाह first nine ten first year second year की बुक्स बहुत अच्छी लिखी हुई हैं, बहुत अच्छी लिखी हुई हैं। इसके अलावा किसी किस्म की कोई फिलॉसफी पे आपको यकीन करने की जरूरत बिल्कुल नहीं है।
अब ये हमने अलेक्जेंडर को इसके साथ निस्बत दी।
तो जब भी हम किसी नाउन को निस्बत देते हैं तो उसके साथ दा का इस्तेमाल हम
जी शहजादो, अगर क्लियर है तो हम बात करते हैं बेस यूनिट्स की और ड्राइव्ड यूनिट्स की। माशाल्लाह जी, दोबारा बता देता हूँ, वन स्टैंड किसी भी क्वांटिटी को मेजर करने के लिए जो स्टैंडर्ड सेट किया जाता है उसको यूनिट कहते हैं। जैसे कि बचपन में आपकी दादी ने, अ, गंदम को मेजर करने के लिए छोटे-छोटे वेट्स रखे होंगे तो वो भी स्टैंडर्ड कहलाते हैं, और उसमें केजी में ऑब्जेक्ट मैस को मेजर करते थे तो KG is also a standard. और बट उसके बाद हमने ये कहा कि पूरी दुनिया के साथ जब हमें अपना नॉलेज एक्सचेंज करना होता है तो हमें एक्चुअली सेम लैंग्वेज में सेम पैटर्न में बात करनी पड़ती है। तो जब हमें सेम पैटर्न, ये ना कमेंट्स मेरे सामने कीजिएगा, जब हमें सेम पैटर्न पे बात करनी होती है, सेम लेवल पे बात करनी होती है, तो पूरे साइंटिस्ट इकट्ठे हुए 1960 में 11वीं दफा ये कॉन्फ्रेंस बैठी और वहां पे वेट एंड मेजरमेंट से कुछ स्टैंडर्ड यूनिट्स बना देगी और इस सिस्टम को नाम दिया जाता है इंटरनेशनल, पूरी दुनिया में चलने वाला यूनिट्स का निज़ाम। अब उसमें क्या कहा गया, कौन सा सिस्टम था और कौन से यूनिट्स के लिए, कौन सी क्वांटिटी के लिए कौन से ऐसे यूनिट हैं, ये हमारा अभी वाला टॉपिक इसके बाद वाला होगा। और अब मुझे अगर आप ये बता दें माहीन और ये सर सलामत साहब के आगे चलें तो फिर मैं क्लियर हो गया तो मैं आगे पढ़ाता हूँ।
और वर्ड के साथ, किसी और नाउन के साथ जब निस्बत देते हैं
आपको मैं एक चीज़ बड़े अच्छे से बार बार क्लियर कर रहा हूँ कि कोई भी चीज़ मुश्किल नहीं है और इस Physics में जो लिखा हुआ है बुक के अंदर बहुत अच्छी बुक लिखी हुई है, किसी किस्म के नोट्स लेने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। जो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स होंगे वो भी मैं आपको पूरे के पूरे क्लास में सॉल्व करवा दूंगा, उसके लिए आप अपना रजिस्टर यूज़ कर सकते हो और बुक को यू फॉलो करें, बुक को लर्न करें, इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है भाई। बाकी सारी हर बंदे ने अपनी अपनी एक दुकान बनाई हुई है और वो चला रहे हैं कि ये वाली बुक ले लो, ये वाले नोट्स ले लो, ऐसा कुछ भी नहीं। बुक से बेस्ट हेल्पर आपका कोई नहीं है टेक्स्ट बुक से बैठकर।
और आहिस्ता आहिस्ता मैं तमाम जो इम्पोर्टेंट चीज़ें होंगी वो मैं आपको बता दूंगा।
बाकी लोग बताएं भी क्लियर है तो
अगर अभी आप फौरी तौर पर जो है वो आपके लिए इतना मुश्किल हो रहा होगा तो बाद में जो है वो आप
चलो भाई अगर नेक्स्ट बात करते हैं।
या स्लोली स्लोली आप इन तमाम चीज़ें को जो है वो नोट डाउन कर सकते हैं अपनी बुक में।
अच्छा बेटा, हम दोनों, हम लोगों ने कल के टॉपिक में दो तरह की क्वांटिटीज पढ़ी थी, base quantities and derived quantities. आज हम यूनिट्स भी दो तरह के होंगे, बेस यूनिट्स और डिराइव्ड यूनिट्स। बेस क्वांटिटीज को मेजर करने के लिए बेस यूनिट्स और डिराइव्ड क्वांटिटीज को मेजर करने के लिए डिराइव्ड यूनिट्स। सो हमारे पास दो तरह के यूनिट्स आ गए।
अगर आप दस साल से भी करें तो एटी इंडियन
बेस यूनिट्स
में से ही आपका पेपर आ जाएगा।
और दूसरे हमारे पास आगे बेटा derived units. The units used to measure, ऐसे यूनिट्स जिनको इस्तेमाल किया जाता है मेजर करने या, या इस्तेमाल किया जाता है बेस क्वांटिटीज को मेजर करने के लिए, उसको हम नाम देते हैं base units. The units used, जिनको इस्तेमाल किया जाता है टू मेजर, इस्तेमाल करने के लिए base quantities, the units used to measure base quantities are called base units. The units used to measure base quantities are called base units. ऐसे यूनिट्स जो बेस क्वांटिटीज को मेजर करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, ऐसे यूनिट्स को हम नाम देते हैं बेस यूनिट्स का। तो मेरे भाई कल हम लोगों ने सात बेस क्वांटिटीज पढ़ी थी। इट मींस कि हर बेस क्वांटिटी का अपना एक यूनिट होगा जिसको हम बेस यूनिट का नाम देंगे। तो इन सात बेस क्वांटिटीज के नाम क्या है और उनका सिंबल क्या है उसकी बात करते हैं, फिर उसके यूनिट की बात करेंगे और उसके सिंबल की बात करेंगे। सिंबल वो अलामत, वो वर्ड, वो लेटर होता है जिससे उस क्वांटिटी को डिनोट किया जाता है, जाहिर किया जाता है।
Black sheep
सबसे पहले मैं क्वांटिटी लिखता हूं बेटा लेंथ, सेकंड क्वांटिटी हमारे पास मैस, थर्ड क्वांटिटी हमारे पास टाइम। ये हम बात कर रहे हैं बेटा बेस की,
blue stocking
टाइम। फोर्थ क्वांटिटी हमारे पास आ गई टेम्परेचर। अब कुछ लोग ये क्वेश्चन करेंगे सर ये ऊपर नीचे लिखी जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर इनकी अरेंजमेंट आप चेंज कर देते हो, बट मेक श्योर कि जो क्वांटिटी लिख रहे हो और यूनिट उसका लिखना है, उसको ऊपर नीचे नहीं करना। Temperature, intensity of light,
broken wheel wind castle in the air
electric current
burn candle and ghost
और लास्ट वन हमने पढ़ी थी अमाउंट ऑफ सब्सटेंस।
बहुत important. A burning question important.
भाई लेंथ को एल से डिनोट करते हैं, क्वांटिटी को, अभी यूनिट की बात नहीं कर रहा। मैस को स्मॉल एम से, टाइम को स्मॉल टी से, टेम्परेचर को कैपिटल टी से, इंटेंसिटी ऑफ लाइट को हम एल से डिनोट करते हैं, इलेक्ट्रिक करंट को कैपिटल आई से और अमाउंट ऑफ सब्सटेंस को एन से डिनोट करते हैं। अब मैं इनके यूनिट लिखता हूं। लेंथ का यूनिट ऐसे ही देखो, लेंथ का सेंटीमीटर, मिलीमीटर, किलोमीटर, माइल, ये सारे लेंथ के यूनिट्स हैं। But international system of units में हम लेंथ का कोई भी यूनिट होगा उसको हमेशा मीटर में कन्वर्ट करेंगे। तो इंटरनेशनली जो लेंथ के लिए यूनिट इस्तेमाल किया जाएगा वो मीटर होगा। तो international system of units में लेंथ का यूनिट क्या है? मीटर, स्मॉल एम से लिखा जाता है। मैस का यूनिट आएगा हमेशा किलोग्राम। कोई भी क्वांटिटी होगी न्यूमेरिकल सॉल्व करते हुए जिस मर्जी यूनिट्स में हो तो हम उसको हमेशा international system of units में लेके आएंगे। टाइम का यूनिट सेकंड होगा और इसके लिए आप एस ऐसे लिखोगे जैसे ये लिखा हुआ है। बुक के अंदर जो सिंबल्स एक दफा बनाए गए हैं तो उनको हम अपनी मर्जी से अब चेंज नहीं कर सकते। ये इंटरनेशनली पूरी दुनिया में ऐसे ही चल रहे हैं। टेम्परेचर के लिए मेरा बेटा आपके पास आ गया केल्विन और इसके लिए के। फॉरेन और सेल्सियस भी टेम्परेचर के यूनिट हैं, बट इंटरनेशनली टेम्परेचर को मेजर करने के लिए जो स्केल इस्तेमाल किया जाता है वो हमारे पास बेटा केल्विन है। इसके बाद इंटेंसिटी ऑफ लाइट का हमारे पास यूनिट आ जाता है कैंडेला, इसके लिए हम लिखते हैं सी डी। इलेक्ट्रिक करंट का यूनिट होता है अंपेयर। अंपेयर साइंटिस्ट का नाम था जिसने इलेक्ट्रिक करंट के बारे में बताया, तो उसी के नाम से इसको रख दिया गया ampere A. Amount of substance का यूनिट होता है बेटा मोल, तो हम इसको शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं एम ओ एल। सो ये पूरे का पूरा टेबल आपने याद इसलिए करना है कि हो सकता है कि बोर्ड के पेपर में इसमें से कोई एमसीक्यूज आ जाए, तो ये बहुत बहुत आसान भी है। वो इसलिए आसान है कि अगर किसी ने सातों के साथ बेस क्वांटिटीज लर्न की होंगी तो उनके लिए सातों बेस यूनिट्स याद करना कुछ मुश्किल नहीं है। ये था मेरा बेटा हमारे पास बेस क्वांटिटीज और बेस यूनिट्स। अब अगर हम बात करते हैं, अगर आपको यहां तक क्लियर है तो मुझे बताएं, तो फिर मैं डिराइव्ड यूनिट्स पे आता हूं। जी मेरा बेटा, तो हम, हम बात करते हैं डिराइव्ड यूनिट्स की। तो वो units, the units,
Cow clay.
the units use to measure, जो इस्तेमाल किए जाते हैं। देखो सात बेस क्वांटिटीज के साथ ही बेस यूनिट्स होंगे, इससे ज्यादा नहीं होंगे। अब डिराइव्ड क्वांटिटीज का हमें नहीं पता, वो बहुत ज्यादा होंगी, फोर्स है, वेलोसिटी है, डिस्प्लेसमेंट है, तो उनके यूनिट्स भी हमारे पास अनलिमिटेड ही, अनलिमिटेड नहीं कह सकते कि बहुत ज्यादा है, उनका कोई खास नंबर नहीं है। The units use to measure
Someone does
derived quantities are called derived units. The units used to measure derived quantities are called derived units.
This of the
जी मेरा बेटा पेपर आप, आ, टेबल पे आ सकता है और आपने पूरा टेबल ही याद करना है। अब देखिए मैं डिराइव्ड यूनिट लिखता हूं, जैसे कि मेरे पास एक क्वांटिटी है लेंथ, इसके साथ ब्रेड्थ को मल्टीप्लाई किया जाए तो दो लेंथ मिलकर, दो बेस क्वांटिटी मिलकर क्या बना रही है, एरिया। तो एरिया एक डिराइव्ड क्वांटिटी है, इसका यूनिट भी metre into metre, metre into metre क्या बन गया, मीटर स्क्वायर। तो एरिया एक डिराइव्ड क्वांटिटी थी, उसको मीटर स्क्वायर में मेजर किया गया, तो ये एक डिराइव्ड यूनिट है।
तो दो बेस यूनिट्स ने मिलकर क्या बना दिया, एक डिराइव्ड यूनिट। जिस तरह दो बेस क्वांटिटीज मिलकर क्या बना रही थी, एक derived quantity. So derived quantity के लिए जो यूनिट होता है उसको हम नाम देते हैं डिराइव्ड यूनिट का। फोर्स एक डिराइव्ड क्वांटिटी है और उसका यूनिट होता है बेटा न्यूटन। वॉल्यूम एक डिराइव्ड क्वांटिटी है, इसका यूनिट होता है क्यूबिक मीटर। आप ये इसके बाद वाला जो टेबल है उसमें जितनी एग्जांपल्स हैं उसमें आप अपनी मर्जी से दो या तीन कर सकते हो। अब मैं आप लोगों को ये चीज बता देता हूं कि कौन कौन सी चीजें आपने लर्न करनी है। मैस क्या होता है बेटा? क्वांटिटी ऑफ मैटर, जिसको हमेशा केजी में देखते हैं। और what is the difference between mass and weight, ये आप लोग जब हम बेटा चैप्टर नंबर थ्री पढ़ेंगे तो उसमें शॉर्ट क्वेश्चन भी आएगा। और फिलहाल ये सुने कि सबसे पहले international system of units में आपने सेकंड पैराग्राफ पूरा याद करना है। फर्स्ट पैराग्राफ की फोर्थ लाइन में जहां पे लिखा वंस अ स्टैंडर्ड is set, वहां से लेकर यूनिट तक याद करना है। उसके बाद अगर आप आते हो बेस यूनिट्स में तो उसकी जो पहली दो लाइनें, the units used to measure derived quantities are base quantities are called base units, each base quantity has its own unit. उसके बाद एक टेबल गिवन है, ये आपने याद करना है। डिराइव्ड यूनिट्स में जब आएंगे तो उसकी फिर first line, the units used to measure derived quantities are called derived units. यहां तक अपने अंडरलाइन करने के बाद डायरेक्टली उसके नीचे टेबल में आ जाना है और उस टेबल में से आप कोई एक या दो एग्जांपल्स अभी फिलहाल याद कर लें, आप कोई भी सी दो एग्जांपल। इसके बाद मैं आप लोगों को ये चीज बता दूं कि जब एंड ऑफ द Physics या एंड ऑफ द 9th class जब लास्ट तक जाओगे तो ये सारी क्वांटिटीज के साथ आप बड़े अच्छे से फेमिलर हो चुके होंगे, तो फिर आपको इन एग्जांपल्स याद करने की जरूरत नहीं रहेगी, आपको वैसे ही पता होगी कि ये डिराइव्ड है, ये बेस है। तो फिलहाल अभी हम बेसिक्स की बात कर रहे हैं, हमारी बेस बन रही है, हम जब Physics पढ़ना चाह रहे हैं कि उसकी बेसिक्स में क्या क्या चीजें हैं, यूनिट किसे कहा जाता है, क्वांटिटी किसे कहते हैं, उनके यूनिट्स होते क्या हैं और उनके सिंबल्स क्या हैं। वालेकुम अस्सलाम बेटा जी। तो आप लोगों को कल भी मैंने ये बात कही थी कि आप लोगों के जितने भी फेलोज हैं आप हमेशा उनको ये चीज़ बताएं कि Campus.pk पे 9 मार्च से क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं, उनका कोई नुकसान नहीं हुआ, जो प्रीवियसली लेक्चर्स हैं वो भी देखे जा सकते हैं। और जो लोग यूट्यूब पे देख रहे होते हैं बेटा, आप लोगों को कल बार बार ये चीज़ बताई थी कि वहाँ पे नुकसान सिर्फ ये होता है कि सिर्फ नहीं कि अच्छा खासा नुकसान ही वही है कि आप ना तो क्वेश्चंस कर सकते हैं और ना ही टेस्ट दे सकते हैं, तो फिर लाइव क्लास का कोई फ़ायदा नहीं रह जाता। तो just log in on Campus.pk और बहुत ही आसान है, बिल्कुल free of cost है फ़िलहाल तो भाई, और ये ऐसा ही रहेगा। और बस मेरे ख्याल में तो इतना ही काफ़ी है। और मेरे ख्याल में कोई और चीज़ आप लोगों ने बच्चे पूछनी है तो आप लोग पूछ सकते हैं। आपकी बॉडी का मैस कितना, अगर आप कोई वेटिंग में वेट मशीन के ऊपर खड़े होते हो तो आप आता है वहाँ पे 50 केजी, तो 50 केजी your mass. 2 kilogram quantity of matter, वो सॉलिड भी हो सकती है, वो लिक्विड भी हो सकती है, वो गैस। जब भी केजी में जिस क्वांटिटी को मेजर करते हो कितनी क्वांटिटी में वो मैटर मौजूद है। 2 किलोग्राम दूध भी होता है तो लिक्विड है, 2 किलोग्राम चीनी है तो सॉलिड है, 2 किलोग्राम गैस है तो वो गैस है। So quantity of matter is called mass. सलामत।
चलिए मेरा बेटा, यहाँ तक आप लोगों ने ये चीज़ें लर्न करनी है। कल इंशाल्लाह हम बात करेंगे प्रीफिक्सेस पे, प्रीफिक्सेस क्या होते हैं। तो आपने अपना बहुत सारा ख्याल रखना है। और कल भी मैंने बताया था कि आप लोगों को जो कोई मसला हो तो आप लोग क्वेश्चन में पूछ लिया करें और अपना फीडबैक साथ साथ देते रहा करें। बेटा कूलम, व्हाट इज़ कूलम? तो बेटा ये चार्ज का यूनिट होता है, charge is a derived quantity और उसके लिए जो यूनिट है वो कूलम है। और इंशाल्लाह जब आप लोग टेंथ क्लास में आएंगे तो अब हम पढ़ेंगे कि चार्ज किसे कहते हैं। और जज़ाकल्लाह हसन और जी चले भाई, फिलहाल मुझे दे इजाज़त। अपना बहुत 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 सारा सा ख्याल रखिएगा। इन चीज़ों को लर्न ज़रूर, आप ज़्यादा नहीं, मैं तो हम हमेशा यही बात करता हूँ, अब मैक्सिमम से मैक्सिमम सिर्फ पंद्रह मिनट के लिए घर में Physics पढ़ लिया करें तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपको किसी किस्म का दूर दूर तक कभी कोई मसला नहीं होगा। और मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि पूरे साइंसेस के सब्जेक्ट में सबसे आसान सब्जेक्ट आपका Physics है। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।